हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग NEET 2021 के लिए जितने भी स्टूडेंट 2021 NEET के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो उन सभी स्टूडेंट के लिए मेरे इस चैनल पे जितने भी आज तक NEET AIPMT previous year question हैं तो सभी के अभी बायोलॉजी के कराए जा रहे हैं। जस्ट इसके बाद फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी कराए जाएंगे। तो हम 2000 से कब से शुरू किए हैं, 2001 से लेकर 2020 तक हम लोग को करना है। तो ये देखिए 2000, ये कौन सा पेपर अब हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, ये 2003 का हम लोग शुरू करने जा रहे हैं कि इसकी दो वीडियो बन गई है। ये वीडियो नंबर शायद 5 नंबर है या 5 नंबर शायद ये वीडियो है। तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी जितनी वीडियो होगी उसके लिंक आपको मिल जाएगी। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं और स्टेप वाइज स्टेप कॉन्सेप्ट को सीखते हैं। तो कुछ कॉन्सेप्ट हम आपको बता देंगे, कुछ कॉन्सेप्ट आप भी जानते होंगे और कुछ कॉन्सेप्ट क्वेश्चन के थ्रू हम लोग सीख के स्टेप वाइज स्टेप अपना कॉन्सेप्ट इंप्रूव करेंगे। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 177 को देखते हैं। In which kingdom would you classify the archaea and nitrogen fixing organism if the 5 kingdom system of classification used. तो यहाँ क्वेश्चन यहाँ से हम पकड़ेंगे, आर्की बैक्टीरिया और ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होते हैं। और बैक्टीरिया किस में आते हैं, फंजाई में तो आएंगे नहीं, ना ही प्लांटी में ना ही प्रोटिस्टा में। तो 5 किंगडम क्लासिफिकेशन में एक मोनेरा गया है, उसी में आपको मोनेरा में क्या बैक्टीरिया आते हैं। तो ऑप्शन नंबर 4 इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following plants are used as green manure in crop field and sandy soil. Green manures का मीन्स क्या होता है, जो हम लोग खेत में उर्वरक डालते हैं, जैव उर्वरक जिसका गोबर खाद वाली जो होती है, सड़ी गली पत्ती जो लीफ होती है, तो उसी को ग्रीन मैनर। तो इसमें ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा, क्या यूज किया जाता है ग्रीन मैनर में, तो 178 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। जो क्रॉप फील्ड के लिए किसका यूज किया जाता है, अगर क्रॉप फील्ड की बात करेंगे तो क्रोटी, ये देख लीजिए क्रोटालेरिया जुन्सिया को यूज करेंगे, और सैंडी सॉइल के लिए ये यूज करेंगे क्या, ये देख लीजिए अलाघी कैमलेरम। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, which one pair of example will correctly represent the grouping Spermatophyta according to one of the scheme of classifying plant. ये क्वेश्चन कहाँ से पकड़ना है, ये कह रहा है which one of the pair, हमको एक पेयर बताना है, उसके एग्जाम्पल करेक्ट करने हैं। स्पर्मेटोफाइटा, स्पर्मेटोफाइटा मीन्स क्या होती है, PHYT means phyta means होता है प्लांट, पौधे होता है, और स्पर्म मीन्स होता है सीड होता है। तो जो सीड वाले प्लांट हम लोग को देखना है, तो सीड वाले प्लांट कौन होते हैं, तो पहले तो ये पता होना चाहिए, तभी ये क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर पाएंगे अच्छे से। तो जो स्पर्मेटोफाइटा होते हैं वो सीड बियरिंग प्लांट हम लोग को देखना है, कौन सीड बियर करते हैं, तो वो होते हैं एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म। तो जिम्नोस्पर्म जो होते हैं वो प्लांट और एंजियोस्पर्म प्लांट क्या होते हैं, सीड बियरिंग प्लांट होते हैं, जो सीड हमको देते हैं। तो अब फर्स्ट ऑप्शन देख लेना है। फर्स्ट ऑप्शन में 179 में फर्स्ट फर्स्ट तो एंजियोस्पर्म हो जाएगा ये, और शुगर केन भी एंजियोस्पर्म, तो एंजियोस्पर्म एंजियोस्पर्म है तो ये तो सीड देते ही हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं पाइनस क्या होता है, पाइनस जिम्नोस्पर्म, साइकस जिम्नोस्पर्म, दोनों जिम्नोस्पर्म है, ये भी दोनों क्या देंगे, सीड देते हैं। अब थर्ड की बात करेंगे राइजोपस। राइजोपस क्या है, ये तो फंगस है, तो फंगस तो सीड देता नहीं, तो थर्ड ऑप्शन तो करेक्ट हो जाएगा। और फोर्थ ऑप्शन देख लेते हैं, पाइसम क्या होता है, ये एंजियोस्पर्म होता है, ये भी सीड देता है। और जिंगो क्या होता है, ये जिम्नोस्पर्म होता है, GYMNO gymno, SPERM gymnosperm, दोनों सीड बेयरिंग होते हैं, एक जिम्नोस्पर्म है एक एंजियो, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर फोर्थ इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 180 देख लीजिए, कह रहा plant reproducing by spores such as mosses and fern are grouped under the general term. अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है 180 का, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा एक लैंग्वेज जो क्वेश्चन का वो समझना है। प्लांट रिप्रोड्यूसिंग बाय स्पोर, जो प्लांट रिप्रोड्यूस होते हैं वो स्पोर के द्वारा, सच एज जैसे moss and fern are grouped under the general term. तो मॉस और स्पोर, मॉसेस और फर्न को किस में रखा गया है, तो ये देख लीजिए ब्रायोफाइट ये है, ये ब्रायोफाइट तो नहीं है, सिर्फ मॉस ब्रायोफाइट होता है। तो स्पोरोफाइट सीड देते हैं नहीं, स्पोरोफाइट नहीं होते हैं, थैलोफाइट्स भी नहीं होते, क्रिप्टोगैम्स होते हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। क्रिप्टोगैम्स उसको कहते हैं जो फूल पाती नहीं देते हैं, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Next question number, the chief advantage of encystment to an amoeba. Encystment क्या होता है, ये लेयर सिक्रेट होते हैं प्रोटेक्शन के लिए करते हैं अपना अमीबा, तो चीफ एडवांटेज इसका क्या हो जाएगा, तो 181 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही देख लीजिए आप लोग। The ability to survive during adverse physical condition, तो एडवर्स फिजिकल कंडीशन के लिए मतलब जब इनको क्या एडवर्स कंडीशन होती है तो उसी के लिए एबिलिटी सर्वाइव करने के लिए ये इंसिस्टमेंट अपना प्रोड्यूस करते हैं, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा अमीबा के केस में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एकदम सिंपल क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन गलत भी हो जाते हैं। कह रहा है Bartholin glands are situated in, तो आप लोग ये जान लीजिए बर्थोलिन ग्लैंड को कापर्स ग्लैंड भी कहते हैं, CAUPER Cowper's gland भी कहते हैं, और ये फीमेल में पाया जाएगा। तो ये फर्स्ट ऑप्शन देख लीजिए, on the side of the head of the some amphibians, amphibians में होता नहीं, at the reduced tail end birds में होता नहीं, on either side of vaginal humans, humans क्या होते हैं, मेल और फीमेल होते हैं, तो ये वेजाइना के दोनों साइड में पाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। Next question number क्वेश्चन नंबर 183 कह रहा है क्लोरेनकाइमा फाउंड इन। तो क्लोरेनकाइमा कहाँ पाया जाता है? क्लोरेनकाइमा एक बार क्वेश्चन ये भी पूछा था कि क्लोरेनकाइमा फोटोसिंथेसिस कर सकता है कि नहीं, तो फोटोसिंथेसिस तो क्लोरेनकाइमा कर ही सकता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? क्लोरेनकाइमा किस में पाया जाएगा? तो साइटोप्लाज्म ऑफ क्लोरेला। तो option direct spore capsule of moss, तो ये जो कैप्सूल होता है मॉस में उसी में स्पोर कैप्सूल में पाया जाएगा ये फोटोसिंथेसिस, इसीलिए तो स्पोर सर्वाइव कर जाता है मॉस का, फोटोसिंथेसिस करके खुद अपना वो भोजन बना लेता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है 182 बोरान के केस में कह रहा है boron is green plant assist in. तो बोरान क्या करता है? एंजाइम को एक्टिवेट करता है या फिर कोफैक्टर एक्टिंग या फोटोसिंथेसिस या शुगर ट्रांसपोर्ट। तो option number fourth sugar transport में बोरान हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 185 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, which one of the following is categorize under living fossils. अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि 185 में कह रहा है लिविंग फॉसिल्स क्या है, तो 185 का ऑप्शन नंबर ये तो क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। 185 में साइकस होता है, जिम्नोस्पर्म, ये लिविंग फॉसिल्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 186 ये भी देख लीजिए, ELISA enzyme linked immunosorbent assay is use to detect viruses where the key agent. अब एलिसा टेस्ट किया जाता है, ये किस लिए किया जाता है और ये एलिसा टेस्ट कैसे करते हैं? मान लीजिए कोई चीज़ टेस्ट किया जाता है तो पर्टिकुलर, जैसे ब्लड टेस्ट किया जाता है तो ब्लड लेते हैं, प्लाज्मा चेक किया जाएगा तो प्लाज्मा, तो ऐसे ही अल्कलाइन फॉस्फेट चेक किया जाता है। क्या पर्टिकुलर एलिसा के थ्रू क्या चेक करते हैं? अल्कलाइन फॉस्फेट। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Next question number tobacco mosaic virus, जो TMV virus होते हैं, इसमें ट्यूबुलर फिलामेंट की साइज क्या होती है? तो 300 × 20 नैनोमीटर। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इसमें कह रहा है माइकोराइजा is example आप। अब ये क्वेश्चन क्या है? ये क्वेश्चन एकदम सिंपल क्वेश्चन है और बार बार ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि 188 में देख लीजिए, कह रहा है माइकोराइजा जो होता है किसका एसोसिएशन होता है, मतलब अगर दोनों साथ रहेंगे माइकोराइजा किसका एसोसिएशन होता है, तो ये देख लीजिए सिम्बायोटिक रिलेशनशिप रखता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। और ये भी क्वेश्चन पूछता है किसके किसके साथ में होता है, तो FUNGUS fungus and higher fungus and root of higher plant, root लिख लीजिए, जड़ जो होते हैं रूट ऑफ हायर प्लांट, जो लंबे वाले प्लांट होते हैं हायर प्लांट, ये जैसे यूकेलिप्टस विप्टस, तो उसी के थ्रू एंजियोस्पर्म के थ्रू ये बनाता है। तो क्या इसको मान लीजिए रूट क्या प्रोवाइड कर देगा, रूट जो माइकोराइजा एसोसिएशन होता है, रूट मिनरल न्यूट्रिशन हो गया, mineral water, mineral nutrition, mineral nutrition में एक बार क्वेश्चन पूछा था कि फास्फेट प्रोवाइड मेनली करता है, तो ये हो जाता है। तो ये आप लोग याद कर लीजिएगा, माइकोराइजा सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है किसके बीच, फंगस के बीच और रूट ऑफ हायर प्लांट के बीच, ये दो चीज़ आप याद कर लीजिए, यही बार बार पूछा जाता है।
Next question number 189, in alcohol fermentation में क्या होता है? तो 189 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट देख लीजिए, इसमें पायरुविक एसिड 3 पायरुविक एसिड होता है, तो ये ट्रायोस फास्फेट 189 का ऑप्शन नंबर 1 ही सही हो जाएगा। ट्रायोस फास्फेट जो होता है ये इलेक्ट्रॉन डोनर होता है, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, जो एस्टल एल्डिहाइड होता है इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होता है। तो ये क्या होता है, पायरुविक कार्बोक्सिलेज इस पे वर्क करता है ना। जैसे ये देख लीजिए अल्कोहल फर्मेंटेशन में क्या होता है, पायरुविक एसिड होती है, CH3 CH3 CO COOH होता है, इस पर पायरुविक कार्बोक्सिलेज वर्क करता है तो CH3 CHO बन जाता है। तो इसीलिए ये ट्रायोज फास्फेट जो होता है इलेक्ट्रॉन डोनर होता है, तो ऑप्शन नंबर इसमें फर्स्ट करेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है phenetic classification is based on. अब पता होना चाहिए कि फिनेटिक क्लासिफिकेशन क्या होता है, तो फिनेटिक मीन्स पहले पता होना चाहिए, तब ये क्वेश्चन एकदम सिंपल होगा और एकदम आसानी से सॉल्व कर पाओगे। तो फिनेटिक मीन्स होता है फिनोटाइप। फिनोटाइप क्या होता है, जो एक्सटर्नल अपीयरेंस होते हैं। तो observation characters of existing organism. तो 190 का कौन सा ऑप्शन आप करेक्ट करने वाले हैं, ये देख लीजिए, बी ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा, second option, observable character of existing organism. Next question number, sexual reproduction in Spirogyra is an advance feature of because it show. अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्पायरोगायरा में जो एडवांस फीचर होता है वो क्या होता है, तो इसमें फिजियोलॉजिकली डिफरेंशिएटेड सेक्स ऑर्गन होते हैं। तो ये क्वेश्चन एक बार और पूछा गया था, तो थोड़ा घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ लिया था, तो वहाँ भी क्वेश्चन थोड़ा सिंपल था, लेकिन यहाँ थोड़ा देख लीजिए सेक्सुअली इसमें क्या होता है, फिजियोलॉजिकली ये डिफरेंशिएट सेक्स ऑर्गन होते हैं, फिजिकली तो सेम होता है लेकिन फिजियोलॉजिकली सेक्स ऑर्गन डिफरेंट होते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। ये स्पायरोगायरा ही हैं जो कॉन्जुगेशन के थ्रू ये क्या करते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 192 देख लीजिए student, question which one of the following statement about viruses is correct. Virus के रिस्पेक्ट में हम लोग को करेक्ट ऑप्शन देखना है, कौन सा करेक्ट ऑप्शन इसमें दिया गया है। तो 192 का ऑप्शन नंबर कौन सा देख लीजिए, ऑल वायरस कंटेन बोथ, दोनों आरएनए और डीएनए तो वायरस में पाया ही नहीं जाता है। और तो इसमें ऑप्शन नंबर थर्ड देख लीजिए, वायरसेस are obligate parasite, ये पूर्णतया पैरासाइट शो करते हैं, तो वायरस ऑप्शन नंबर थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। एक बार क्वेश्चन ये भी पूछा था कि आरएनए या डीएनए के वायरस में कौन सा पाया जाएगा, तो या आरएनए ही पाया जाएगा या डीएनए, दोनों साथ में नहीं पाए जाएंगे। Next question number 193, which one of the following pairs of plants are not seed producer. ये भी क्वेश्चन एकदम सिंपल हो गया। ये कह रहा है कि वो हम लोग को ऐसे प्लांट बताना है जो सीड को प्रोड्यूस नहीं करते। तो सीड को कौन प्रोड्यूस करते हैं, जो जिम्नोस्पर्म होते हैं प्लांट और एंजियोस्पर्मिक प्लांट, वो सीड प्रोड्यूस करते हैं। अब देखना है इस ऑप्शन में चारों में जो दिया गया है इसमें कौन से हैं जो जिम्नोस्पर्म नहीं है और एंजियोस्पर्म नहीं है, वही सीड को प्रोड्यूस नहीं करेंगे। तो 193 में फर्न आई है, फर्स्ट ऑप्शन में फर्न और फ्यूनेरिया, फर्न टेरिडोफाइटा में और फ्यूनेरिया मॉस में, तो तो फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का, एकदम तुरंत फर्स्ट ही मिल गया क्योंकि फ्यूनेरिया और फ्यूकस दिया गया है। तो सेकंड ऑप्शन क्या दिया गया है, सेकंड में देख लेते हैं। सेकंड में हम लोग को क्या दिया गया है, फ्यूनेरिया और फ्यूकस। फ्यूकस क्या होता है, ये एंजियोस्पर्म होता है, तो ये तो सीड दे देगा। फ्यूकस एंड क्लेमाइडोमोनास, अब यहाँ भी फ्यूकस दे दिया तो ये भी देगा। और यहाँ पे पाइनस, ये तो जिम्नोस्पर्म आपको है ही, तो इसमें तो कोई शक की बात नहीं है, ये तो सीड देता ही है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 194 देख लीजिए, स्पीसीज are considered as, तो ऐसे आप लोग लिख लीजिए KPCO fungus, इसके नीचे ही जाएगा फंगस। अब ये स्पीसीज की बात कर रहा तो यही ऑप्शन सही होगा, यही मिलके पूरा यही बनाते हैं, तो जीनस ऑप्शन करेक्ट होगा। ये देख लीजिए स्पीसीज पूछ रहा है। अब 194 का आप लोग डायरेक्ट ये फर्स्ट ऑप्शन टिक कर सकते हैं। Real basic unit of classification को क्या कहते हैं, रियल बेसिक यूनिट क्लासिफिकेशन को स्पीसीज कहते हैं। कभी कभी जीनस देता तो जीनस ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। तो real basic unit of classification क्या होती है, स्पीसीज होती है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next question number, which one of the following triplet codon is correctly match with specificity for an amino acid in protein synthesis are start और स्टॉप कोडॉन। जो स्टार्ट और स्टॉप कोडॉन होते हैं ये दिए गए हैं, तो ये देख लीजिए क्या आपको सही है। तो ये देख लीजिए, ये UUU stop codon नहीं गलत हो जाएगा, UCG start codon होते हैं नहीं गलत हो जाएगा, UGU leucine नहीं गलत हो जाएगा, बट UAC जो होता है टायरोसिन को कोड करता है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है कोकोनट मिल्क फैक्टर। जैसे कोकोनट जो नारियल का मिल्क होता है, पानी होता है, उसमें कौन सा साइटोकाइनिन प्लांट हार्मोन होता है, तो 196 का ऑप्शन नंबर जैसे देखिए, जैसे कोकोनट मिल्क आपको दिखे तुरंत साइटोकाइनिन याद आना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। Grey spot of oat, oat जो होती है grey spot are caused by किसकी डिफिशियंसी में ओट में ग्रे स्पॉट आपको दिखाई देती है, तो 197 का अगर मैग्नीज डिफिशियंट हो जाती है तो आपको ये दिखाई देती है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट करेंगे, 197 का option number third option correct हो जाएगा। Next question number, genetic map is one that, तो जेनेटिक मैप क्या होती है, तो 198 का ऑप्शन नंबर देख लीजिए, establish site of the genes on a chromosome, chromosome पर जीन का क्या होना, एक अलाइनमेंट मीन्स एक क्रम में होना, वही कहलाता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 199 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, the aleurone layer in maize grain is specially rich in, तो जो मेज में एल्यूरोन लेयर होती है ये क्या होती है, 3N होती है, ट्रिप्लॉइड होती है, और ये किसकी बनी होती है, ये बनी होती है प्रोटीन की।
तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। स्टूडेंट आप लोग वीडियो को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और ज़रूर आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आप लोग के लिए काफ़ी मेहनत की जा रही है। तो चलिए क्वेश्चन को, इस वीडियो का लास्ट नंबर क्वेश्चन और 2000 ये कौन सा पेपर था 2003 का, ये जितना बायोलॉजी का था सब कर चुके हैं। और इसके बाद बायोलॉजी ख़त्म जैसे ही हो जाएगी 2001 से लेकर 2020 तुरंत केमिस्ट्री और फिजिक्स की भी कराई जाएगी साथ में। तो अभी हम लोग बायोलॉजी का कर ले रहे हैं, तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करें, क्योंकि आप भी NEET प्रिपरेशन कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूं और कुछ हेल्प भी कर रहा हूं, जितना भी हो सकेगा उतना हेल्प किया जाएगा। तो ये देख लीजिए क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, the term antibiotic was coined by. अब एंटीबायोटिक आपको जैसे ही देखे तैसे आपको ये देख लीजिए सलमान वास्कमान आपको तुरंत दिखने चाहिए, इन्हीं ने टर्म दिया था एंटीबायोटिक्स का। तो 2200 का ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा, सलमान वक्समान ने दिया था टर्म एंटीबायोटिक्स, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। तो ये सब वीडियो आप लोग देख लिए होंगे, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे, AIPMT all India pre medical test 2004 का बायोलॉजी का क्वेश्चन अगले नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए, thank you, धन्यवाद।